जै गवमाता जै गवपाल आप देख रहें को कुल धाम को स्वेवा मातिर जचर हरियाना में यहां पर स्पेशली बिमार गाएं की सेवा होती है और यहां पर लगबग एक हजार से ज़्यादा गोवन्स हमारे पास अभी उत्जारा धीन है जो हमारी देशी गवमाताई है वो कीचड में कभी नहीं बैठती उनको साफ सुतरा बैठने को चाहिए गवमाताओं को जैसे जो जर्शी गाएं होती है उनको आप है ना कहीं भी कीचड में बठा दो कहीं भी बठा दो आराम से बैठ जाएंगे लेकिन जो हमारी देशी गव जो हमारी बीमार गवमाता है उनको विशेश रख रखाओ की जरूरत होती है जो हमारी बालू मिट्टी है इसको हम गवमाता के नीचे भिछाते हैं हमारे जितने भी ठान है सब कच्चे हैं बिल्कुल बालू मिट्टी मकमली मिट्टी हम गवमाता के लिए आप रखते हैं और इसको डेली जढू लगाते हैं, जताली लगाते हैं, इसको रेद को छलने से चानते हैं, ताकि इसमें गंदगी ना फैले, बिल्कुल साफ सुसरी रहे। और महीने में 15 दिन में जैसे मिट्टी खराब होने लगते हैं, तो हम उसको जैसीवी के दवारा उसको निकाल के बार फैकते हैं, और बिल्कुल नई ताजा फ्रेस मिट्टी हम गवमाता के लिए यहां पर बिछाते हैं, तो बिमार गवमाता के लिए विशेश रूप से उनक रख रखाओ करना पड़ता है, जितना अधिक हम साफ सफाई का ध्यान रखेंगे, उतनी ही जल्दी हमारी गवमाता हैं सवस्थ होंगी, जै गवमाता, जै गवपार!